गेमिंग के बारे में जब भी हम बात करते हैं तो हमारे दिमाग में दो कंसोल के नाम आते हैं, Playstation और Xbox. सालों से इनकी जंग चल रही है, लेकिन आज इस वीडियो में कंपेयर करने वाले PlayStation 5 और Xbox को, यानी कि Series X और S। और हाँ, पर्सनली मैं बता दूं, मेरे पास दोनों ही गेमिंग कंसोल है, दोनों को मैंने यहाँ पे टेस्ट किया है, तो एग्जैक्टली मैं एक ओनरशिप वाले वीडियो से आप समझ सकते हैं। इसके साथ ही बोलना चाहूंगा कि अगर आप इनको चेकआउट करना चाहते हैं तो व्यू प्रोडक्ट के अंदर इनको यहाँ पे टैग कर दिया मैंने, तो यहाँ पे जाके आप इनको चेकआउट कर सकते हैं, लेटेस्ट प्राइसेस देख सकते हैं और देख सकते हैं कि कौन सा कंसोल स्टॉक में है और कौन सा नहीं है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं PlayStation 5 की। PlayStation 5 के साथ जो चीज मुझे पसंद नहीं है वो सबसे पहले बताता हूँ। उसका साइज यहाँ पे काफी ज्यादा बड़ा, कई लोगों के पास इतना साइज नहीं होता, लेकिन वही बात करें इसके अलावा हर एक चीज उसके अंदर काफी जबरदस्त है। जैसे कि उसके अंदर आप 4K की गेमिंग कर सकते हैं, वहां पे आपको वर्चुअल रियलिटी का सपोर्ट भी आने वाला है, यानी कि PSVR 2 आने वाला है। और किसी को अगर VR games और VR को एक्सप्लोर करना है तो PlayStation is the only choice, क्योंकि वो सपोर्ट Xbox में है ही नहीं। इसके अलावा Playstation के पास एक अच्छी चीज़ है, वो है उसके गेम्स। उसके अंदर आपको बहुत अच्छे गेम्स मिलते हैं, Sony वाले बहुत बेहतरीन गेम्स बनाते हैं जिनको आप यहाँ पे एंजॉय कर सकते हैं। गेम्स को आपको खरीदना पड़ता है और देखा जाए तो गेम्स की कीमतें बहुत ज़्यादा होती है। अगर आप यहाँ पे फिजिकल डिस्क वाला वर्जन लेते हैं तो, तो यहाँ पे आप सेकंड हैंड डिस्क वगैरह चला सकते हैं, लेकिन प्रॉब्लम पता है क्या है, जब आप डिजिटल एडिशन लेंगे तो इतने सारे गेम्स आप यहाँ खेल नहीं पाएंगे। इस चीज़ को सॉल्व करने के लिए Sony ने पूरी Playstation प्लस सर्विस को निकाल दिया, जहाँ पे एसेंशियल, एक्स्ट्रा, डीलक्स ये सब तीन टीयर देखने को मिलते हैं। इसको मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूंगा, लेकिन इतना बता दूंगा कि यहाँ पे आपको फ्री मंथली गेम्स देखने को मिलते हैं, प्लस पूरा का पूरा गेमिंग कैटलॉग देखने को मिलता है, जिसके अंदर उनके पॉपुलर गेम में काफी सारे क्लासिक गेम्स है, उन्होंने एक चीज बना दी। और किसी को अगर कैजुअल लेवल पे गेमिंग करनी है तो वो चीज वहां पॉसिबल है, क्योंकि वहां पे जाकर उन गेम्स को वो लोग एंजॉय कर सकता है, क्योंकि जितने भी बढ़िया गेम्स होते थे वो उसने यहाँ पे डाल दिए, जो कि Playstation 4 की भी है, कुछ PlayStation 5 की भी है, जिससे ओवरऑल जो एक्सपीरियंस है वो काफी ज्यादा अच्छा रहेगा। और किसी को अगर कम पैसों में Playstation के मजे लेने तो मेरा सजेशन तो रहेगा PS5 का डिजिटल एडिशन ले और PS plus subscription ले ले एक्स्ट्रा वाली, उससे वो काफी अच्छे तरीके से गेम्स का यहाँ पे मजा ले लेगा। ये काफी ज्यादा कमाल की बात है Playstation के साथ। लेकिन वहीं बात करें अगर आपको लेटेस्ट गेम खेलने तो वो इस सब्सक्रिप्शन सर्विस के अंदर नहीं आते हैं, उसको आपको अलग से ही परचेस करना पड़ता है। तो कुल मिला के बात है कि अगर आप एक कैजुअल यूजर है और कैजुअल गेमिंग अगर आपको करनी है तो PS5 का डिजिटल एडिशन लो, सब्सक्रिप्शन सर्विस लो और उसके बाद यहाँ पे आप मजा ले सकते हो। इसके साथ ही बात किया तो कुछ एक्स्ट्रा फीचर की, तो उसका कंट्रोलर मेरे को काफी ज्यादा जबरदस्त लगा और मीडिया कंजम्पशन के लिए भी PS5 यहाँ पे सही है। अगर आपको Playstation को टीवी पे कनेक्ट करके नेटफ्लिक्स या प्राइम वीडियो इन सब पे कुछ देखना है तो, तो वो चीज भी है पॉसिबल। वही बात करें Xbox की, तो सबसे पहले तो बोलना चाहूंगा कि Xbox में दो आते हैं, Series S और Series X। और यहाँ पे अगर आपको वैल्यू फॉर मनी गेमिंग करनी, यानी कम पैसे में कंसोल गेमिंग का मजा लेना है ना, Xbox Series S एक काफी अच्छी चॉइस है, क्योंकि Xbox Series S में पता है तीस हजार रुपए तक का आपको मार्केट में देखने को मिल सकता है। और वहां पे देखा जाए तो Series S आएगा, और एक्स और S में देखा जाए तो लेटेस्ट है, लेकिन S की पावर कम है, वो फोर के गेमिंग नहीं कर सकता। Series X कर सकता है फोर के गेमिंग, लेकिन उसकी कीमत ज़्यादा होने के कारण वो यहाँ पर रिकमेंड नहीं करता मैं, क्योंकि कीमत उन्होंने काफ़ी ज़्यादा कर दी। लेकिन Series S काफ़ी वैल्यू फॉर मनी ऑप्शन है किसी भी कैजुअल गेमर के लिए। और यहाँ पर अगर मैं गेम पास जैसी सब्सक्रिप्शन सर्विस को जोड़ दूँ तो कॉम्बिनेशन बहुत किलर है, क्योंकि देखा तो Sony ने जो PS plus subscription service निकाली ना, वो गेम पास से इंस्पायर होकर निकाली। और गेम पास के पास सबसे बड़ा हथियार क्या है कि Microsoft की गेम्स उसके अंदर डे वन पे आते हैं, यानी कि Microsoft अगर कोई गेम यहाँ पे निकालेगा तो डे वन गेम पास पे आएगा। और Microsoft के बारे में अगर बात नहीं मालूम तो ऑलरेडी दुनिया के सबसे बड़े गेमिंग स्टूडियो, इनके पास बहुत सारे स्टूडियो हैं और बहुत सारी कंपनियां खरीदते रहते हैं। हाल फिलहाल एक्टिविजन को खरीदने की बातचीत चल रही है और उसके बाद जितने भी कॉल ऑफ ड्यूटी के गेम होंगे शायद डे वन पे आपको यहाँ देखने को मिले। इस तरह की कुछ चीजें यहाँ पे चल रही है जो गेम पास को काफी एक्साइटिंग बनाती थी। हर महीने Microsoft अपने नए गेम को लेके आता है, थर्ड पार्टी गेम्स को लेके आता है, और कम पैसे में अगर ज्यादा गेमिंग करनी, ज्यादा गेम्स का मजा लेना है तो वो चीज गेम पास के पास है, क्योंकि Sony के पास अभी भी गेम पास का ट्रू कंपेटिटर नहीं है। ये एक चीज है। इसके साथ ही गेम पास के साथ बेनिफिट ये कि यहाँ पे आप पीसी के अंदर भी गेम्स का मजा ले सकते हो, ये चीज बहुत अच्छी लगी। और Xbox के साथ एक अच्छी बात है कि ये मीडिया कंसोल बहुत अच्छा है, यानी कि यहाँ पे आपको प्रॉपर डॉल्बी विजन में गेमिंग का सपोर्ट और डॉल्बी एटमॉस भी देखने को मिलता है। ये कुछ चीजें Playstation से यहाँ से मिसिंग है। बस Xbox Series S में एक बात यहाँ पर यह कि इसके स्टोरेज यहाँ पे कम है, सिर्फ फाइव हंड्रेड जीबी की एसएसडी देखने को मिलती है, जो कि आज के मॉडर्न गेम के हिसाब से काफी कम है। तो आपको एक्सटर्नल एसएसडी या कोई एक्सपेंशन स्लॉट वगैरह आगे चल के खर्च करना पड़ सकता है। लेकिन अगर कम पैसे में गेमिंग करनी है और कम से कम पैसा अगर आप गेमिंग के अंदर डालना चाहते हो, मजा ज्यादा लेना चाहते हो, Series S एक अच्छा ऑप्शन है। Series X over priced option है, और अगर आप Xbox के फैन हो, गेमिंग को फोर के पे मजा करना चाहते हो तो वहां पे आप ले सकते हैं। ओवरऑल बात करें Playstation और Xbox अपनी जगह बहुत अच्छे हैं। अगर आपको Sony के गेम और हार्डकोर Playstation फैन हो, Sony का PS5 बहुत अच्छी चॉइस होगा। Microsoft या पीसी साइड के अंदर जाना चाहते हो, पीसी बिल्ड नहीं कर सकते, तो Xbox एक अच्छा ऑप्शन है जो कि आपको ऑल्टरनेटिव ऑप्शन या बढ़िया देखने को मिलता है। दोनों जगह अपनी जगह काफी ज्यादा अच्छे, दोनों पे थर्ड पार्टी गेम्स का सपोर्ट है। लेकिन बात की जाए तो दोनों में यहाँ पे कोर डिफरेंस रहता है, डिपेंड करता है कि आप लोग की यहाँ पर रिक्वायरमेंट कैसी है। अगर आप टोटली Sony के फैन हो तो मैं सजेस्ट करूंगा कि PS5 regular वाला ले, डिजिटल एडिशन भी मत ले, कम से कम वहां पे आपको डिस्क मिलेगी। और अगर कैजुअली है और आपको PS5 खरीदना तो डिजिटल एडिशन यहाँ लिया जा सकता है, और उसके बाद सब्सक्रिप्शन सर्विस का यूज करके आप गेम्स को यहाँ पे एंजॉय कर सकते हैं। तो दोस्तों ये दोनों में मेजर डिफरेंसेस होते हैं, मैंने आपको दोनों की कमियां और खूबियां दोनों के बारे में बताया और दोनों को मैं पर्सनली यहाँ पे यूज करता हूँ, उसके बाद ये वीडियो आपको दे रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे मैं टेक्निकल टर्म्स में जाने नहीं चाहता, गेमर के पर्सपेक्टिव से बात करना चाहता था, वो बात यहाँ पर मैंने करी है। अगर आप इनको चेकआउट करना चाहते हो, व्यू प्रोडक्ट के अंदर मेंशन कर रखा है, जाकर आप अपनी चेक कर लेना। Thank you आपका वीडियो देखने के लिए, मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.